आज तक अपने चाइना को अपने सस्ते प्रोडक्ट्स, पूरे वोल्ड के लिए मैनुफ्रेक्ट्रिंग हब, या फिर अमेरिका रशिया के बाद उभरता हुआ सूपर पावर के लिए ही जाना होगा। लेकिन इतिहास पर नजर डाले तो पाएंगे कि दुनिया में समय समय पर महामारियां फैलती रही हैं। इन में से जादातर महामारियों में एक देश का नाम कॉमन है और वो है चाइना। इसमें चाहे 19th century की स्टार्टिंग में फैले प्लेक की बात हो जो चाइना के वुहान शहर से होकर इंडिया समय पूरे एशिया में फैल गया था। उस टाइम के ब्रिटिश रूल इंडिया समय पूरी दुनिया में 10 करोड लोगों की जान का कारण बन गया था। या फिर हो बात एशियन फ्ल्यू, स्वाइन फ्ल्यू, बर्ड फ्ल्यू, H1N1, सार्स और अब कोरोना वाइरस की। सारे के सारे वाइरस चाइना से ही फैले ह अब ये सोच के दिवांग में सवाल तो जरूर उठ रहा होगा की ऐसा चाइना में क्या है? जो भी बिमारी चाइना ने फिलाई उसका कोई इलाज नहीं मिलता? इसी बात की तह तक जाकर आपको बताऊंगी की आखिर क्यूं दुनिया में तबाही मचाने वाली धेरो महमार चीन से ही पैदा होती हैं और आखे क्यू चाइना की ताकतवर सरकार इनको पैदा होने से रोकने में असमर्थ हैं? आप सब बने रहें मेरे साथ इस वीडियो के एंड तक आप सभी भली भांती जानते होंगे की चीन में कोरोना वाइरस का प्रकोप चल रहा है चाइना के एक शहर वुहान में कोरोना वाइरस नाम का रहसमेट डेडली वाइरस फैल गया है एकॉर्डिंग टू साइन्टेस्ट ये वाइरस वाइल्ड एनिमल से हुमन में आया है अभी तक यही पता चल पाया है कि ये चमगादर या फिर साम जैसे जंगली जानवरों को खाने से इंसानों में आया लेकिन इतना पक्का है कि ये बिमारी इनसानी बिमारी नहीं है और अब ये कॉंटेजिस डिजीज की तरह human to human फैल रहा है और अभी तक इसका कोई इलाज नहीं ढूंडा गया है ये जानवरों की बिमारी है जो इंसानों में फैल गई है और इसी लिए इंसानों के पास फिलहाल इसका कोई इलाज नहीं है ऐसी बिमारिया जादा खतरनाक होती हैं क्योंकि हमें उनके बारे में कुछ भी जानकारी नहीं होती ना कोई research, ना कोई history, ना कोई experience, ना कोई vaccine और ना ही कोई दवाईयां इंसानों की खतरनाक से खतरनाक बिमारी का इलाज करने के लिए हमारे पास एंटिबायोटिक हैं स्टिरियोड्स हैं, stem cell therapy हैं और दूसरे बहुत सारे alternative options हैं लेकिन जब जानवरों की बिमारी इंसानों के शरीर में आ जाती है, तो उनके virus नई human body के new environment में एकदम अलग ठंग से behave करने लगते हैं बहुत से मोकों पे वो इंसानी बिमारी के साथ मिलकर एक नई ही किस्म की बिमारी को जन दे देते हैं इन हलात में ये virus करीब करीब ला इलाज हो जाते हैं जब तक उनका कोई इलाज निकलता है, तब तक कई महीने या फिर साल बीच चुके होते हैं और बड़ी संख्या में लोगों की जान जा चुकी होती है अफसोस की बात है कि यही हाल आजकल हमें कोरोना वाइरस के वज़े से देखने को मिल रहा है अब सबसे बड़ा सवाल उठता है चाइना ही क्यों? ऐसा क्या अलग है चीनी लोगों में या फिर चीनी जानवरों में जिससे अंक्यूरेबल डिजिजिस फैल जाती है 1957 में आए एशिन फ्लू जिसने पूरी दुनिया में तभाई मचाई वो भी चीन से ही निकला वहीं 2002-2003 में जब सार्स का प्रकोफ फैला वो भी चाइना से ही था H1N1 स्वाइन फ्लू के बारे में आप जानते ही हैं कहां से आया? बट में क्वेशन अभी यही बना हुआ है कि चाइना ही क्यों जड़ है इन सभी महामारियों की साइन्टिस्ट और डॉक्टर्स के रिसर्च और एक्स्पिरियन्स के बेसिस पे कई कारण सामने आये हैं सबसे प्रमुक कारण चाइनीज लोगों का वाइल्ड एनिमल्स जैसी की चमगादर, साब, मेंडग और पता नहीं क्या-क्या खाते हैं अब सवाल उड़ता है, ये सब तो साउटेशन कंट्रीज, जैसी की वाइतनाम हो गया, थाइलेंड, होंग कॉंग जैसे देशों में भी खाया जाता है, चीन ही क्यूँ? चीन के लोगों के खाने में फरक यह है कि ये लोग कच्चा खाते हैं, अगर उसको पका के खाया होता, तो उसको पकाने से उसका वाइरस मर जाता और ये वाइरस इंसानों में नहीं आता और ऐसा कई बार सरकार की लापरवाही के कारण भी वाइरस ज़्यादा फैल जाता है कोरना वाइरस के मामले में भी यही देखा गया चाइना के हीरो डॉक्टर ली बैंग लियान ने अक्टूबर में ही बता दिया था कि सार्स की फैमली से मिलता जुलता वाइरस इंसान के शरीर तक पहुँच चुका है लेकिन चाइना गवर्मेंट ने पूरे विश्व के सामने अपने देश की छवी बिगड़ने के दर से उस डॉक्टर की वार्निंग को अंदेखा कर दिया और परवाही का इंतजाम चाइना समेत पूरा विश्व भुगत रहा है ऐसी सिचुएशन में अगर सरकार पहले सतर्क हो जरूरी एतिहात कदम उठाए चिकितसा की अच्छी सुवीदा मोहिया करवाए तब भी इहालत भेतर हो सकती है चाइना अपने एगो का इशू ना बनाए और समे रहते डबलू एचो समे दुनिया के सामने सिचुएशन से लड़ने में साथ देने का आग्रह करे तो ऐसी महामारी से बचा जा सकता है चीनी सरकार अगर सारी बात बताए अपने लोगों को जागरुख करे तब भी इस्तितियां बदल सकती है हाला कि चीनी सरकार से और थोड़ी जादा उमीद हो जाएगी क्योंकि चीनी सरकार information share करने के लिए नहीं बलकि छिपाने के लिए जादा जानी जाती है तो ऐसी सिचुएशन में हालत और भी नाजुक हो जाती है किसी भी देश के नागरिक ऐसी सिचुएशन में बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते हैं क्या भारत तयार है ऐसी आपदा से निपटने के लिए आईए प्रातना करें चाइना के गलतियां पूरी दुनिया को ना ले डूबें इसमें आप बहुत बड़ी भूमिका निभा सकते हैं इस वीडियो को जादा से जादा लोगों तक पहुँचा कर ताकि कम से कम हम भारतवासी ऐसी महमारी से निपटने के लिए तयार रहें आपकी नजर में कुछ ऐसा आईडिया या कुछ पॉइंट हो जो भारत सकार को करना चाहिए जो कारगार साबित हो सकता है अपने विचार नीचे कमेंट करके हम सब के साथ जरूर शेयर करें और हाँ अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें